हेलो स्टूरेंट्स वेल्कम बैक टू प्रभला क्लासेज आज हमारा ये दूसरा करेंट केस लौ है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखे आज का जो हमारा केस है उस केस का नाम है मारियानो एंट्रू ब्रूनो पनाम पुलिस निरिक्षक ये हमारा केस बारे अक्टूबर 2022 का है इसके अंदर अगर जो IPC की धारा 306 है उसमें जो दो सिद्धी के लिए अभियुक्तों के कृत्यों गटाओं के निकट होना चाहिए अगर 306 के तहट कोई दो शिद्धी की जा रही है तो वहाँ पे जो अभियुक्त है उनके कृत्ते जो है घटना के निकट होने चाहिए अग ये कोट ने क्यों कहा तो चलिए हम देखते हैं देखिए अगर मैं केस के फैक्ट की बात करूं तो जो अभियोजन पक्ष था उन्होंने यह मामला दर्ज कराया था कि शादी के बाद जितने भी आरोपी थे यहाँ पे सभी आरोपियों में मृतक का पती और उसके सुस बूर करते हुए उनके साथ दुर्वभार किया और उन्हें अपानित किया इसके अलावा 2014 में दूसरी गर्भवस्था के गर्भपात के बाद आरोपी व्यक्तियों द्वारा दुर्वभार किया गया उत्पीडन किया गया और उत्तेशना कई उना उनकी जादा बढ़ गई जिसके कारण उसने जुम्रतक थी उसने आत्महत्या की यहाँ पे धारा 498A और 306 IPC यानकी भारते दंड सहीता की धारा के तहत एक साथ दोशियों का मतलब ट्राई कोर्ट ने और मदरास हाई कोर्ट द्वारा दोशी ठहराया गया था अब यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट है जब उनके पास अपील गई जितने भी आरोपी व्यक्ति थे उन्होंने जब अपील करी इनकी कोर्ट मदरास हाई कोर्ट के और गेंस तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जो सुप्रीम कोर्ट की जो पीट थी उसने कहा कि रिकॉर् और ऐसा कोई सबूत मौजूत नहीं है जो यह दर्शाता हो कि मृत्व को उसकी मृत्तियों से ठीक पहले अपील करता हो द्वारा प्रतारित किया गया था दूसरी चीज इसके लिए एक सक्रियक कारे या प्रत्यक्ष कारे की भी आविश्यक्ता होती है जो मृत्व को आत्महत करने के लिए उकसाता है और कोई अन्य विकल्प नहीं ढूनता यहां पर कोट ने यह कहा कि जो मृत्त थी जिस समय उसने आत्महत्या करी थी उस समय ऐसा कोई भी सक्रियकारे या प्रत्यक्ष कारे नहीं हुआ था जो रिकॉर्ड में जो भी रिकॉर्ड सबूत के तौर पर प्रसूत किये गए थे कोट के सामने उसमें से कोई भी ऐसा जो एविडेंस था सबूत था वो ऐसा नहीं था जो यह दर्शाता हो कि मृत्यू से ठीक पहले जो भी आपील करता थे उन्होंने मृत्यक को प्रतारित किया था आगे कोट नहीं कहा कि कृत्य ऐसा होना चाहिए क कि आरोपी ने मृत्यक को ऐसी स्थिती में धखेल दिया है कि वह आत्महत्या कर ले यानि उसके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं था कि वह आत्महत्य कि लावा कोई और रास्ता उसे मतलब दिखी नहीं रहा था दूसरी चीज है कि अभ्योजन पक्ष को उचे संदे से परे स इसा कोई पूफ लेकर के आया नसा साबीत कर पाया कि मृत्यक को आत्महत्या कंपीर करता है उसने उकसाया था और नहीं यह प्रूफ कर पाया कि ऐसा कृत्ति हुआ था उसकी मृत्तियु से पहले कि उसके पास और कोई option ही नहीं था आत्महत्या करने के लावा आगे जो पीत्तियु उसने कहा कि धारा 498A IPC के तहट आरोप के बारे में कहा कि घटना के बाद दर्ज अभियोजन पक्ष के गवाहों के बयान के इलावा शादी के दौरान मृतक से दहेज दुर्वाहर की किसी भी मांग के आरोप को स्थाबित करने के लिए कोई अन्य सबूत नहीं है यानि कि जो 498A IPC के तहट जो आरोप लगाए गए थे वहाँ पर जो अभियोजन पक्ष था वहाँ पर जो भी उसने गवाही हुई थी उनके गवाही हुई थी उनके तरफ से जो बिटनेस आये थे उनके बयान के इलावा शादी के दौरान मृतक से दहेज दुर्वाहर की कि किसी भी मांग का आरोप का उनके पास कोई भी पुक्ता सबूत नहीं था दूसरी चीज धारा 306 के तहट जो IPC की है कतित आत्महत्या के लिए उक्साने के मामले में आत्महत्या के लिए उक्साने के प्रत्यक्ष्य करत्यों का साबगत होना चाहिए यानि कि अगर 306 अप के बिना पर किसी सकारात्मक कारवाही के आरोपी को IPC की धारा 306 के संदर में दो शिति किया जाना ठिकाओ नहीं है तो यहाँ पर यह कहा कि जब एविडेंस ही पुक्ता नहीं है सारी चीज़े कमप्लीट ही नहीं है एविडेंस आप साबित नहीं कर पा रहे हो तो यहाँ पर हमें बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा कि 306 के संदर में हम से क्या करें दो शिति करें और यहाँ पर जो सुपीम कोट है उसने जितने भी अपील करता थे उनकी आरोपी थे उनकी अपील एकसेप्ट कर ली और फिलहाल उने बड़ी कर दिया तो यह था आज का मारा दू थाचिंज चेक के, रबाइ